हरे कृष्णा, सुप्रभात। तो आज का सवाल है कि आत्मविश्वास को कैसे बढ़ाएं। श्रील प्रभुपाद जी इस्कॉन के फाउंडर आचार्य, ये आत्मविश्वास की पराकाष्ठा का एक आप लोगों को हाल ही में देखने वाली घटना है, इनके जीवन से आप सीख सकते हैं कि आत्मविश्वास उस सत्तर साल के एक बूढ़े व्यक्ति का कि अपने गुरु के वाक्य को पालन करने के लिए विदेश चले गए और आज इतना बड़ा पूरे वर्ल्ड में एक रेवोल्यूशनरी संस्था का स्थापना कर दिया, जिसमें सभी, सभी जितने भी मनुष्य हैं, जाति धर्म निर्विशेष, इस संस्था में आके भगवत गीता का और श्रीमद् भागवत का जो दिव्य ज्ञान है उसकी चर्चा, उसका अनुशीलन कर सकते हैं। एक, एक यूनिवर्सिटी खोल के गए हैं सबके लिए, सीखने के लिए। ये उनका आत्मविश्वास ही था। सब चीज अपोजिट, विरुद्ध वातावरण, एक कार्य ठीक से नहीं हो रहा है, आत्मविश्वास बनाए हुए हैं, अकेले जाते हैं और इतना बड़ा काम दस साल के अंदर करके दिखा देते हैं। सब जगतवासी देखते रह जाते हैं, क्या चमत्कार है। तो उनके जीवन से जो सीखा है कि कैसे आत्मविश्वास एक तो बढ़े और बना रहे, बढ़ता रहे। बिना डेडिकेशन, किसी कार्य में अगर आपका डेडिकेशन नहीं है, आप आत्मविश्वास को जनरेट भी नहीं कर सकते, ना उसको बनाए रख सकते हैं, वो संभव नहीं है। डेडिकेशन कैसे आता है? जो उद्देश्य है, जो कार्य है हमारा, उसका वैल्यू जान के। अगर हम लोग उसके बारे में सीखते हैं, समझते हैं, नॉलेज लेते हैं, इसलिए वेदों में, शास्त्रों में, पुराणों में, गीता में कहा गया है कि ज्ञान जैसा, अगर ज्ञान वर्धन करते हैं ना, ज्ञान जैसा कोई बल नहीं है। ये बहुत बड़ा बल है। जैसे आप लोग तो बहुत लोग एग्ज़ाम दिए होंगे स्कूल में, कभी ना कभी कॉलेज में, कभी ना कभी एग्ज़ाम दिए होंगे। जिस विषय को आपने तैयार नहीं किया है, आपको डर लगेगा कि अरे क्या एग्ज़ाम में मैं आंसर लिख के आऊँगा, विश्वास डगमगा जाएगा। और वहीं आपका उस विषय में प्रिपरेशन बहुत अच्छा हो, तो आप निर्भय होकर एकदम हंसते हुए कुछ भी आएगा आज तो एकदम लिख दूंगा और लिख के चले आएंगे और आपका रिजल्ट भी वैसा होगा। तो यहाँ पे क्या किया और उस जगह पे क्या नहीं किया, वो ये है कि हम लोगों ने नॉलेज नहीं लिया, उस सब्जेक्ट मैटर में जानकारी नहीं ली। आत्मविश्वास तो तब करेंगे जब आत्मा यानी खुद के बारे में ठीक-ठाक जानकारी होगी। आजकल सभी लोग ये अनुसंधान नहीं करते हैं कि हम लोग ये जो शरीर है उसके अंदर जो आत्मा है उसका नॉलेज हम लोग नहीं लेते। हम लोग ये नहीं समझते कि इस आत्मा का सबसे बड़ा जो उद्देश्य है उस उद्देश्य में आत्मा कैसे लग के कैसे उस चेतना को विकास कर सकती है, ये सब कोई नहीं सोचता, कोई पढ़ता नहीं है। आजकल सभी कुछ बहुत शॉर्ट हो गया है, छोटा वीडियो तो सुन के ख़त्म कर लेंगे। हाँ, बहुत ही आ, क्या बोलते हैं, जेटेज आ गया है, सब कुछ फास्ट चाहिए, लोग को सहनशीलता नहीं है। सहनशीलता अगर नहीं है, धैर्य नहीं है, तो कैसे किसी विषय में हम लोग नॉलेज ले सकते हैं और कैसे डेडिकेशन और उस जो नॉलेज लिया उस वैल्यू को हम लोग जीवन का उद्देश्य बना सकते हैं। तो इसलिए आत्मविश्वास इन कई सारी चीज़ों से जुड़ा हुआ है। पहले तो एक गाइडेंस देने वाला को खोजिए जो आपको सही रूप से गाइडेंस दे, ये बहुत बहुत ज़रूरी है आज के ज़माने में। अगर आप ठीक से वेल विशर द्वारा गाइडेड हो रहे हैं तो आप सही कार्य करने में अपना विश्वास बनाए रखेंगे। ये सबसे बड़ा यही टिप्स है जो मैं आप लोगों को दे सकता हूँ, क्योंकि बहुत सारी बातें जुड़ी हुई हैं। ये वो गाइड ही बता सकता है आपके लिए, आपकी बुद्धि के अनुसार कि आप किस कार्य में सक्सेसफुल होंगे और आपका मनोबल किस चीज़ से बढ़ेगा, वो वो गाइड निर्धारित कर सकते हैं आपके लिए। आइए इस्कॉन टेम्पलों में हमारे बहुत सारे भक्त ये काउंसलिंग करते हैं, आप उनके संपर्क में आएँ और देखिए कैसे जीवन परिवर्तन आता है, आत्मविश्वास कैसे बढ़ता है। ये संग करना बहुत ज़रूरी है जहाँ पे नॉलेज बढ़े, आत्मविश्वास बढ़े। बहुत धन्यवाद आप सभी का। आपका दिन शुभ जाए। हरे कृष्णा।
ऐसे ही और भक्तिमय कार्यक्रमों के लिए देखिए Hare Krishna टेलीविजन और इसे प्राप्त करने के लिए आप अपने केबल अथवा डीटीएच ऑपरेटर से संपर्क करें तथा और अधिक जानकारी के लिए आज ही डायल करें seven triple six eight three nine eight three nine.